गुना करें प्रस्ण 29 में है सुन्य दस्मलो, सुन्य दो, तीन गुना सुन्य दस्मलो, सुन्य, सुन्य चार तो देखे पहले तेश्च चौक कितना होगा? तेस गुने 4 करेंगे तो 47 12 हात मेरा 1 चार दूनी 8 9 यानि तेस चौक होता है बानमे ठीक है तेस चौक बानमे अब देखिए 10 मलों के बाद 3 अंक है यहां पे 10 मलों के बाद 1,2,3, 3 अंक है यहां पे भी 1,2,3, 3 अंक है तो 3, 3 अंक कितना हो गया 3 अंक 3 अंक हो गया 6 अंक यानि 10 मलों के बाद यहाँ पर 6 अंक होना चाहिए तो 2 अंक है तो हम 4 सूने और दे देंगे तब 6 अंक हो जाएगा 1 2 3 4 ठीक है अब देखिए 10 मलों हम यहाँ पर बैठाएंगे और दस्मलों के पहले हम क्या देते हैं सुने तो इसका उत्तर हो जाएगा सुने दस्मलों सुने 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 नौ दो यानि दस्मलों के बाद 6 अंक होना चाहिए देखें 3 अंक, 3 अंक मिलके 6 अंक ठीक है अब प्रस्न 20 प्रस्न 20 में है एक दस्मलो सुन्य सुन्य पाँच गुना दो दस्मलो सुन्य सुन्य तीन तो इसको हम रफ में गुना कर लेते हैं तो देखे एक दस्मलो सुन्य सुन्य पाँच गुना दो दस्मलो सुन्य सुन्य तीन है यानि एक हजार पांच से दो हजार तीन को गुना करना है ठीक है तो देखें पांटिया पंदरा सुन्य तीन सुन्य से यहाँ पर देखें सुन्य से गुना होगा सब तो सुन्य हो जाएगा यहाँ पर भी सुन्य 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 अब देखे 2 से गुना करेंगे तो 5 दूनी 10 ठीक है फिर सुन्य 2 गुना एक 2 इसको जोड़ देंगे तो 5, 1, 0, 3, 1, 0, 2 कितना आ गया इसको हम लिखे देते हैं 2, 0, 1, 3, 0, 1, 5 देखे इतना आया था अब देखे दस्मलों को बाद 3 अंग है दस्मलों को बाद 3 अंग है यानि 6 अंग होना चाहिए यहाँ पर तो 2 और से 6 अंग के पहले 1, 2, 3, 4, 5, 6 देखे 1, 2, 3, 4, 5, 6 यानि यहां दस्मलों देना होगा ठीक है 2 दस्मलों 0, 1, 3, 0, 1, 5 इसका उत्तर होगा प्रस्न 21 एकिस में है सुन्य दस्मलों 0, 0, 0, 4 दो गुना सुन्य दस्मलों 0, 0, 0, 2, 4 ठीक है इसको हम गुना कर लेते हैं तो देखे इसको गुना करने पर कितना आएगा हम तो इसको गुना करेंगे 42 गुने 24 यानि 24 दूनी कितना होता है 48 देखे हम इधर लिखेंगे 24 दूनी 48 ठीक है हाथ में रहा 4 24 चौक 24 होता है 96 96 चार हो गया 100 तो हम पर हम 100 लिख देंगे ठीक है तो 100 आठ हागी है 24 गूने 42 करने पर अब देखेंगे दसमलों को बार 4 याइथ है तो 4 याइथ हो गया तो यहाँ पर 4 हो गया तो 4 सूनी और देंगे 12-3-4 अब देखें activating dab用 8 रिख हो गया अब यहाँ पर हम 10 समलों देंगे और दस्मलो को पहले सूने देते हैं तो इसका उतर हो गया सूने दस्मलो सूने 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 एक सूने सूने आठ ठीक है प्रस्न बाइस प्रस्न बाइस में है सूने दस्मलो सूने सूने तीन गुना सूने दस्मलो सूने सूने पांच तो इसको गुना करेंगे तो देखें, पांतिया, पंदरा, पांतिया, पंदरा लिखेंगे, अब देखें, दसमलो को बाद तीन अंक है, दसमलो को बाद तीन अंक, तीन अंक, छे अंक हो गया, तो यहां पर दो ही अंक है, तो चार सुन्य हम देंगे, एक, दो, तीन, चार, अ 23 है 0.005 गुना 0.002 3 जो देखे, 23 पचे कितना होता है 5, 15 23 पचे 25 पचे, 15 हाथ मेरा 1, 5, 2, 10 से की गार है, यानि 115 होता है, 23 पचे ठीक है, अब देखे 10 मलों को बाद 3 अंक है, 10 मलों को बाद 5 अंक है, तो 5 और 3 अंक मिलके 8 अंक हो गया, तो यहाँ पर 3 ही अंक है, इसलिए 5 सुन्ने हम देंगे 1, 2, 3 4, 5 तो 5, 3, 8 अंक हो गया अब अब हम यहाँ पर 10 मलों देंगे और 10 मलों को पहले सुन्ने तो सुन्ने दस मलों, इसका अंसर हो गया सुन्ने सुन्य, सुन्य, एक-एक-पाँच, प्रस्न चोब्यस, 24 में है, सुन्य दसमलो, दस्य सुन्य, चार-दो, गुना, 60 दसमलो, पाँच ठीक है, तो इसको हम गुना कर लेते हैं, देखिए, प्रस्न चोविस को, तो 42 गुने, 605, इसको हम रख में गुना करेंगे, तो देखे, 605 गुना 42, ठीक है, 5 दूनी 10, 6 दूनी 12, 5 चोविस, 6 चोविस, कितना आ गया, सूनने 1, 2, 2, 4, 4, 5, 2, 25,410, रश्न 24 में, तो यहाँ पर लिखेंगे, 25,410, अब देखे, 10 मलो को बाद 4 अंक है यहाँ पर, और यहाँ पर एक अंक, तो 4 अंक, और एक अंक मिलके 5 अंक हो गया, तो यहाँ पर देखे, 5 अंक है, तो यहाँ पर 10 मलो देंगे, ठीक है, और उसके पहले सूने, जिसका अंसर हो गया, सूने दसमलो दो पांच चार एक सुने तो इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं सुने दसमलो दो पांच चार एक बस यहां तक सुने दसमलो के बाद सुने रखें या ना रखें कोई फर्क नहीं पड़ता यानि दोनों सही होगा ठीक है तो इसको इस तरह भी लिख सकते हैं सुने दस सून्य सून्य तीन गुना 8.07 तो अब देखे थेटीस गुना 87 करते हैं शात्या एकीस, सात्या एकीस और दो तेष्या आतिया चोविस, 27 दो 26 1, 4, 3, 7, 6, 2, 8, 2 कितना आ गया 2871 हम यहाँ पर लिखेंगे 2871 अब देखें दसमलों को बाद 4 आंग दसमलों को बाद 1 आग तो 5 अंक हो गये दोनों मिलके तो 5 अंक किसको हम बना देंगे एक सुन्ने लगा करके अब यहाँ पर दसमलों देंगे और दस्मलों को पहले सुन्य, तो सुन्य दस्मलों, सुन्य दस्मलों, सुन्य दो, आठ साथ एक, इसका उत्तर होगा, देखें, परस्न 26, तो परस्न 26 में है, 6.89, 6.89 गुना, 15.75, तो इसको हम रफ में गुना करेंगे, तो देखें, 1575, गुना, 689, ठीक है, 9.45, 9.63, 4.67, 9.45, छे, एक आमन, 9.5, 14, देखें, 9.45, हाथ मेरा 4, 9.63, 4.67, हाथ मेरा 6, 9.45, छे, एक आमन, हाथ मेरा 5, 9.9, 9.5, 14, अब देखें, 8.45, हाथ मेरा 4, 8.53, 4.60, हाथ मेरा 6, 8.45, छे, एक आमन, हाथ मेरा 4, 8.4, 12, छे, पचे, तीस, सर्चक, ब्यालिस, तीन, पैंतालिस, पचे, पचे, तीस, चार, चौनतीस, छे, तीन, नौ, पांच, साथ, एक, छे, चार, देख, पच, पंदरह, चार, दू, छे, एक, साथ, एक, आठ, नौ, एक, दस, कितना आ गया, इसको हम लिख देते हैं, यहाँ पर, देखिए, तो, दस्मलों को बाद 2 अंग है, दस्मलों को बाद 2 अंग, 2 अंग, 2 अंग मिलके, यानि, चार अंग के पहले, दाई, ओर से, तो यहाँ पर दस्मलों दे देएंगे, तो इसको उतल रो गया, 108.5175 ठीक है तो इस तरह से हम 26 तक हल कर लेंगे पर 26 तक इस तरह से हम इसको हल कर लेंगे देखिए